नमस्ते दोस्तों, Medicinal kingdom में आप लोग का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है और मैं हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ। और इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Ambrodil-lx syrup के बारे में। Ambrodil-lx syrup जो है एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन है जिसमें कि levosalbutamol sulphate, ambroxol hydrochloride and guaifenesin expectorant है। ये जो है कफ को निकालने का काम करता है। जिस, जिनको भी जो है चिपचिपा सा कफ, मतलब म्यूकस के साथ जो है कफ आ रहा है, और वो क्या होता है कि उस तरह के कफ से जो है गला जाम हो जाना, नाक बंद हो जाना, सांस लेने में दिक्कत होना, तो उस कंडीशन में, या फिर ब्रोंकाइटिस का समस्या, pneumonia का समस्या जिसको भी रहता है, या फिर जिसको दम फूलने का, asthma का समस्या है, उसको जो है ये सिरप बहुत अच्छा काम करता है, बहुत अच्छा उसमें रिजल्ट देखा गया है। देख सकते हैं इसमें जो है लीवोसल्बुटामोल एक एम जी मिला हुआ है, एम्ब्रोक्सोल तीस एम जी मिला हुआ है, और ये काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है आ, pneumonia वाले के लिए। इसका जो है ड्रॉप भी अवेलेबल होता है, ड्रॉप फॉर्म में भी अवेलेबल होता है, जो कि छोटे मासूम बच्चों के लिए होता है, और ये सस्पेंशन के रूप में भी अवेलेबल होता है, जो कि एडल्ट के लिए होता है और ओल्ड एजेड के लिए होता है। तो ये काफ़ी बेस्ट है। और लीवोसल्बुटामोल, एम्ब्रोक्सोल, ये जो है जिसका भी गला जाम रहता है, नाक जाम रहता है, सांस लेने में तकलीफ होता है, कफ फंसा हुआ है, कफ निकल नहीं रहा है कहीं पे, या जो है आपके लंग्स पे जो है कफ जम गया है, उस कंडीशन में इसको यूज़ में लिया जाता है। बहुत ज़्यादा इफेक्टिव रहता है ये। और ये जो है Ambrodil-lx जो है ये एरिस्टो फार्मा के द्वारा इसको बनाया जाता है। देख सकते हैं इसको एरिस्टो के द्वारा, एरिस्टो फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा इसको बनाया जाता है। और ये जो है एक्सपेक्टोरेंट है, तो ये कफ को निकालने का काम करता है, कफ को बाहर करने का काम करता है। तो इसीलिए जो है इसका जो डोज होता है वो आपको सुबह, दोपहर, शाम तीन टाइम इसको एडल्ट के लिए है और ओल्ड एजेड के लिए है। सुबह, दोपहर, शाम अकॉर्डिंग टू प्रॉब्लम, अगर समस्या ज़्यादा है तो तीन टाइम भी चल सकता है, और नॉर्मल रहता है तो दो टाइम भी, एक टाइम भी, वो आपके समस्या, आपके प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग इसके डोज को दिया जाता है। और ये जो सिरप है ये ब्रोंकोडायलेटर के फॉर्म में होता है जो है, जो कि ज़्यादातर pneumonia में, asthma में इस्तेमाल किया, ज़्यादातर जो है pneumonia asthma में ही इस्तेमाल किया जाता है। सूखा कफ, जिनका कफ बाहर नहीं आ रहा है, कफ जो है गला में फंसा हुआ है या फिर लंग्स पे फंसा हुआ है, तो या फिर जो है नाक का नली जाम हो जाता है कफ के वजह से, तो उस कंडीशन में इस सिरप को यूज़ में लिया जाता है और बहुत ज़्यादा इफेक्टिव रहता है ये। तो उम्मीद करते हैं ये Ambrodil-lx जो सिरप है इसके बारे में आप लोग को कंप्लीट नॉलेज मिल चुका होगा। वीडियो आप लोग को, को अगर पसंद आया हो, आप लोग के लिए हेल्पफुल रहा हो, तो ज़रूर से लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि इस तरह का वीडियो मैं आप लोग के बीच हमेशा से लाता रहता हूं, जो आपके लिए, आपके बच्चों के लिए, आपके परिवार के लिए हमेशा से फ़ायदेमंद होता है। ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।